हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल NCERT TUTORIAL के ऊपर। और यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास 8 के हिस्ट्री के चैप्टर नंबर 1 को, जिसका नाम है how when and where. तो यहाँ पर इस वीडियो में हम इस चैप्टर को पढ़ने वाले हैं NCERT बुक की मदद से, और NCERT बुक से इस चैप्टर को कंप्लीटली हम पढ़ेंगे, लाइन बाय लाइन हर एक लाइन डिस्कस करेंगे और पूरा ये चैप्टर इस वीडियो में आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो अगर आप इस वीडियो को, इस चैप्टर को जल्दी से पढ़ना चाहते हैं तो 1.25x पर भी वीडियो देख सकते हैं या फिर 1.5x पर भी देख सकते हैं, ठीक। और साथ में हमारा ये चैप्टर जो है इसका वीडियो आपको डिजिटल बोर्ड के जरिए भी, नोट्स के जरिए भी मिल जाएगा और साथ में इस चैप्टर का सॉल्यूशन भी आ जाएगा बहुत जल्दी। तो सारे वीडियोस आपके लिए अवेलेबल होंगे, एसएसटी के, साइंस के, मैथ के सारे वीडियोस आ रहे हैं और बहुत सारे वीडियोस तो अपलोडेड हैं, पहले से अपलोडेड हैं, उसको हम लोग क्या कर रहे हैं, फिर से रिवाइज कर रहे हैं, तो उसके लिए लोड नहीं लेना। तो चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। अब देखिए यहाँ पर चैप्टर है आपका how when and where. अब ये चैप्टर है आपके हिस्ट्री का, class 8 हिस्ट्री का चैप्टर नंबर 1। अब ये एक प्रकार का आपका इंट्रोडक्शन है। इंट्रोडक्शन भाई किस चीज का इंट्रोडक्शन? इंट्रोडक्शन है आपके modern history से। तो देखिए इसके पहले क्लास 6 में आपने हिस्ट्री पढ़ा, तो वहां पर हमने हमारे बुक का नाम क्या था, आवर पास्ट 1 था। वहीं हम लोग ने क्लास 7 में पढ़ा तो वहां पर आवर पास्ट 2 था। तो वहां पर आवर पास्ट 1 में यानी क्लास 6 जो था वहां पर हमने जो हिस्ट्री पढ़ा वहां पर हमने एंशिएंट इंडिया की बात की थी, मतलब हमने वैदिक सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा क्लास 6 में, या फिर उसके पहले उसके, उसके अलावा हमने वहां पर और भी चीजें पढ़ी, तो वो हमारा एंशिएंट हिस्ट्री हो गया। क्लास 7 में जो हमने हिस्ट्री पढ़ा वो हमारा क्या हो गया, मेडिवल हिस्ट्री। मेडिवल हिस्ट्री बोले तो मतलब कि मध्यकालीन इतिहास भारत का। लेकिन अब जो यहां पर हम लोग क्लास 8 में आपको हिस्ट्री पढ़ना है, ये आपको modern history पढ़ना है। मतलब कि अंग्रेज जब आए, अंग्रेजों का शासन के दौरान क्या-क्या चीजें हुई, उसके बाद हम आजाद हुए, कैसे हुए, क्या हुए, सारी चीजें हम यहां पर फोकस करेंगे, ठीक है। तो यहां पर आपको क्लास 8 में जो ये चैप्टर है how when and where, ये चैप्टर एक प्रकार से आपको हिस्ट्री के बारे में समझाता है कि भाई हिस्ट्री जब हम पढ़ते हैं तो हिस्ट्री में हमारे लिए कौन-कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट होते हैं, क्या-क्या चीजें होती हैं, किस चीज के ऊपर फोकस करते हैं। इसके अलावा हिस्ट्री को हम क्लासिफाई कैसे करते हैं, ये जो हमने ancient history, medieval history, modern history का क्लासिफिकेशन किया, ये कैसे हुआ, हमें किन डेट्स पर फोकस करना चाहिए, किन पर नहीं करना चाहिए, और भी बहुत सारी चीजें हमें यहां पर पढ़नी है। तो आइए हम शुरुआत करते हैं चैप्टर को और चैप्टर का पहला टॉपिक देखते हैं। तो चैप्टर का जो पहला टॉपिक है ये कहता है how important are dates.
तो how important are dates, यानी जो तारीख होती है, डेट होता है, ये history में कितना इंपॉर्टेंट है? भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। हम लोग जब history की बात करते हैं तो भाई डेट की बात होती ही है और बहुत सारे डेट हमें याद भी रखना पड़ता है, ये तो आपको पता ही होगा। अब यहाँ पर कहता है कि there was a time when historians were fascinated with dates. एक समय में क्या था ना कि जब भी history की बात होती थी तो हम लोग हमेशा डेट्स की बात करते थे, और जो हिस्टोरियंस होते थे, जो कि history लिखने का, history पढ़ने का काम करते थे, वो बहुत ज़्यादा डेट्स के ऊपर फोकस करते थे। और इन्हीं डेट्स को लेकर बहुत ज़्यादा डिबेट होते थे कि भाई कोई लड़ाई कब लड़ा गया, कोई राजा कब बना, कोई राजा की मौत कब हुई। तो इस प्रकार से डेट्स पर, तारीख पर बहुत ज़्यादा फोकस हुआ करता था। अभी भी है, अभी भी खत्म नहीं हुआ, लेकिन अभी भी है, लेकिन पहले कुछ ज़्यादा ही होता था, समझ गए। अब यहां पर बात करें तो यहां पर यही कहा जाता है कि history was synonymous with dates, मतलब कि history जब भी बात होती थी ना तो हमेशा डेट्स की बात होती थी। लेकिन उसके अलावा आपने अपने दोस्तों से भी सुना होगा, अपने जो सीनियर हैं, जो आसपास के लोग हैं, उनसे भी सुना, यार history मजा नहीं आता history में। क्यों मजा नहीं आता भाई? क्योंकि history जो है ना, वहां पर हम, मुझे history बहुत ही बोरिंग लगता है, क्योंकि इसमें डेट्स बहुत सारे याद करने पड़ते हैं। तो इस वजह से जो history था वो उसमें डेट्स पर बहुत ज़्यादा फोकस होता था, इसलिए लोग जो थे वो history को उतना ज़्यादा पढ़ना भी पसंद नहीं करते थे और इसमें बहुत सारी चीज़ें कवर भी नहीं हो पाती थी, केवल इंपॉर्टेंट इवेंट्स कवर होते थे। अब यहाँ पर बात है कि history होती क्या है और history में हमें किन चीज़ों पर फोकस करना चाहिए या फिर history पर किन चीज़ों पर फोकस करना हमारे लिए बेहतर होगा। तो यहाँ पर कहता है कि history is certainly about changes that occur over time, यानी कि समय के साथ जो बदलाव आए हैं हमारे समाज में, हमारे इतिहास में, हमारे आसपास, उनको पढ़ना एक तरीके से होता है हमारे history में। जब हम history पढ़ते हैं तो क्या पढ़ते हैं कि भाई पहले क्या होता था, अब क्या होता है। पहले हम लोग साइकिल से चलते थे, अब हम लोग बाइक से चलते हैं। उसके पहले हम लोग पैदल चलते थे, अब हम लोग बाइक से, कार से चल रहे हैं, ट्रेन से चल रहे हैं। ये क्या हुआ? ये एक बदलाव हुआ। तो इस प्रकार के बदलाव को हम history में पढ़ते हैं। यहां पर यही कहता है it is about finding about how things were in the past and how things have changed. History में क्या पढ़ना होता है कि पहले कैसी चीजें थी और अब बदलाव होकर चीजें कैसी हो गई हैं। इसके साथ ही as soon as we compare the past with the present we refer to time and we talk of before and after. जब भी हम पास्ट और प्रेजेंट की बात करते हैं और कंपेयर करने की बात करते हैं तो हमेशा हमारे सामने टाइम आ जाएगा। मत टाइम मतलब क्या भाई, आज के 100 साल पहले ऐसा होता था, 50 साल पहले ऐसा होता था, 200 साल पहले ऐसा होता था।
इस चीज की बात हो रही है। तो यहाँ पर आप समझ रहे हैं, यहाँ पर अभी तक हमने क्या समझा, एक बार मैं समरी दे देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। पहली बात कि भाई देखो, history में डेट्स पर बहुत ज्यादा focus होता है, लेकिन आपको मेनली यहाँ पर समझना है कि भाई हमें डेट्स पर focus नहीं करना है। हमें किन चीजों पर focus करना है, हमें focus करना है एक प्रोसेस के ऊपर कि भाई चीजें पहले कैसी थी, अब कैसी हैं, क्या बदलाव आया, कैसे बदलाव आया, ये चीजें हमें समझनी है history में जब भी हम history पढ़ेंगे। समझ गए। अब यहाँ पर आगे कहता है कि living in the world we do not always ask historical questions about what we see around us. मतलब जब हम नॉर्मल अपना जिंदगी जी रहे होते हैं तो हम लोग हमेशा हिस्टोरिकल क्वेश्चंस नहीं पूछते हैं कि भाई ये जो दरवाजा था, ये जिस दरवाजे से मैं रूम में आया, ये दरवाजा कब लगा था। नहीं, हम लोग पूछते हैं क्या? जी नहीं। ये टेबल, जिस टेबल पर मैं बैठा हूं, ये टेबल कब बना था, ये जिस शहर में रहता हूं ये शहर कब बना था, ये हम लोग सवाल नहीं पूछते हैं। हम लोग कभी कभार ऐसे महीनों में, सालों में एक दो ख्याल हमारे दिमाग में आ जाते हैं जहाँ पर जहाँ पर हम क्यूरियस हो जाते हैं और कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछ देते हैं जो कि हिस्टोरिकल हैं। जैसे किसी को चाय पीते हुए आप देख कर आपके मन में ख्याल आ सकता है कि यार इंडिया में चाय आया कब, कब से लोगों ने चाय पीना इंडिया में शुरू कर दिया, चाय कहाँ से आया है, सबसे पहले कहाँ पिया गया था। तो इस प्रकार से आप क्वेश्चन पूछने लगते हैं, आपके मन में क्यूरियोसिटी आती है। ठीक है, इसके साथ ही आप जो हैं, आप एक तरीके से कि भाई जब हम ट्रेन में बैठते हैं तो ट्रेन के बारे में पूछ देते हैं, सवाल पूछ देते हैं कि भाई रेलवे कब से चालू हुआ, रेलवे कब बना था और रेलवे आने के पहले लोग लंबी दूरी की यात्रा कैसे करते थे। इस प्रकार के सवाल आपके मन में आ जाते हैं। इसके अलावा न्यूज़पेपर आप जब आप पढ़ते हैं तो आपके मन में ख्याल आ जाता है कि भाई न्यूज़पेपर यार पहली बार कब छपा था, कब से न्यूज़पेपर आ रहा है। तो ये कुछ ऐसे सवाल हैं जो कि अपने आप आपके मन में उठते हैं, लेकिन जनरली हम लोग डेली ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछते हैं। अब यहाँ पर बात आती है कि जब भी हम इस प्रकार से क्वेश्चन पूछते हैं तो ये यहाँ पर हमारे सामने सवाल आता है टाइम का। यहाँ पर हम किस चीज की बात कर रहे हैं, टाइम की बात कर रहे हैं कि भाई ट्रेन कब से चला। तो भाई हमें क्या करना होगा, एक टाइम बताना होगा कि आज के 100 साल पहले, 200 साल पहले, 1853 में चला था, 1854 में चला था, या फिर टी कब से पी रहे हैं तो आज के 200 साल पहले से इंडिया में लोग टी पी रहे हैं, या फिर न्यूज़पेपर कब से प्रिंट हो रहा है तो 400 साल पहले से प्रिंट हो रहा है। तो ये सारे जो सवाल हिस्टोरिकल सवाल आते हैं वहाँ पर हमारे सामने डेट इंपॉर्टेंट हो जाता है, टाइम इंपॉर्टेंट हो जाता है, डेट नहीं टाइम इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों?
इसका रीजन ये है कि भाई देखो, डेट हर चीज के लिए हम एक स्पेसिफिक डेट नहीं दे सकते हैं। जैसे आपसे पूछा जाए कि भाई आप किस दिन पैदा हुए थे, आप एक डेट बता सकते हैं, टाइम भी बता सकते हैं कि यार पांच बज के अंठावन मिनट पर मैं पैदा हुआ था, यह आप बता सकते हैं। लेकिन अगर पूछा जाए कि इंडिया में लोगों ने चाय पीना कब से शुरू किया था, इसके लिए कोई एक स्पेसिफिक डेट नहीं होता है, इसके लिए आप एक डेट बता ही नहीं सकते हैं। रीजन, रीजन ये है कि भाई जो चाय है ना, वो ऐसा नहीं था कि देश के सभी लोग एक ही दिन पीना शुरू कर दिए थे, जी नहीं। कोई पहले 10 लोग पिए होंगे, उसके बाद 100 लोग पिए होंगे, उसके बाद 1000 लोग, उसके बाद 1 लाख 10 लाख करते करते पूरे इंडिया में चाय जो है वो पॉपुलर हो गया। आप एक स्पेसिफिक डेट तो नहीं बता सकते हैं। या फिर आपसे सिंपली पूछ दिया जाए कि भाई ब्रिटिश रूल जो है वो इंडिया में कब स्टैब्लिश हुआ था, तो आप एक डेट तो बता नहीं सकते हैं। क्यों भाई? क्योंकि ब्रिटिशर्स ने इंडिया पर कब्जा करने के लिए, रूल करने के लिए सैकड़ों लड़ाइयां लड़ी थी, 100 सालों तक वो लड़ाई लड़ रहे थे। तो आप कैसे कह सकते हैं कि भाई इस दिन से जो है ब्रिटिशर्स का इंडिया पर रूल स्थापित हो गया? नहीं कह सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके की जो चीजें होती हैं, इवेंट होते हैं बहुत सारे, वो आपको एक स्ट्रेच ऑफ टाइम में होते हैं। मतलब कि जो आपका ब्रिटिशर्स का रूल हुआ उसके लिए 100 साल, सवा सौ साल लगे, या फिर उसके अलावा चाय पीने का जो प्रोसेस है, चाय पीना लोगों ने शुरू किया तो उसके लिए कई साल लगे। तो ये आपको एक अप्रोक्सीमेट, अप्रोक्सीमेट पीरियड बताया, भले ही बताया जा सकता है, लेकिन कोई एक डेट नहीं बताया जा सकता है। तो आप समझ रहे हैं यहां पर किस चीज की बात हो रही है। यहां पर एक टॉपिक, एक चीज की बात हो रही है कि भाई डेट कितने इंपॉर्टेंट होते हैं। तो हमने शुरू में क्या समझा कि डेट इंपॉर्टेंट होते थे क्योंकि हिस्टोरियंस डेट के ऊपर फोकस करते थे, लेकिन हमें डेट के ऊपर फोकस नहीं करना चाहिए, प्रोसेस के ऊपर फोकस करना चाहिए। हम जो है हमेशा डेट की बात करते नहीं हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं history के जहां पर आप डेट के साथ आंसर नहीं दे सकते हैं। ये अभी तक हमने समझ लिया। अब यहां पर बात है कि why then do we continue to associate history with string of dates. लेकिन फिर भी हम लोग ने समझा कि भाई डेट के साथ हम लोग को फोकस नहीं करना चाहिए। कई सारे इवेंट है जहां पर एक स्पेसिफिक डेट आप दे नहीं सकते हैं। तो अभी भी हम लोग डेट की इतनी ज्यादा history में बात करते क्यों हैं? तो उसका रीजन है कि ये जो एसोसिएशन है ना history का डेट के साथ, ये इसका एक रीजन है। इसका रीजन ये है कि एक समय था पहले जब history लिखी जाती थी, वहां पर जो history होता था उसमें बैटल्स और बड़े-बड़े इवेंट की बात होती थी, और वहां पर हमेशा रूलर्स की और उनके पॉलिसीज की बात होती थी कि भाई जो राजा अकबर आया तो अकबर ने ये कर दिया, अकबर ने वो कर दिया, औरंगजेब आया तो औरंगजेब ने ये कर दिया, वो कर दिया, या फिर महाराणा प्रताप आए तो उन्होंने ये कर दिया, वो कर दिया। तो लो-, जो history पहले लिखी जाती थी उसमें रूलर्स की बात होती थी, पॉलिसीज की बात होती थी, इवेंट की बात होती थी, बड़े-बड़े इवेंट की बात होती थी। और जैसे कि history में क्या लिखा जाता था पहले कि भाई जो राजा है वो राजा कब बना, वो उसकी शादी कब हुई, उसको बच्चा कब हुआ, उसने युद्ध कब लड़ा, उसकी मृत्यु कब हुई, उसका अगला राजा कब बना। इस तरीके के इवेंट आप history में यूज होते थे, लिखे जाते थे। अब यहां पर बात है कि ऐसे इवेंट को लिखना आसान है history में। क्यों भाई? क्योंकि ऐसे इवेंट के लिए आप स्पेसिफिक डेट दे सकते हैं। जैसे आपसे पूछा जाए कि भाई महात्मा गांधी का एक तरीके से जन्म कब हुआ था, तो आप सिंपली बता दीजिएगा कि 2 अक्टूबर का को हुआ था। तो ये एक इवेंट है और इसका डेट आप आसानी से बता सकते हैं। प्रोसेस बहुत बड़ा नहीं, आप, आपसे पूछा गया आंसर, आपने आंसर दे दिया। तो ऐसे इवेंट को आप स्पेसिफिक डेट में लिख सकते हैं, बता सकते हैं। और यहां पर इस तरीके के आपको ये इवेंट भी एक प्रकार से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इस वजह से भी इनको अभी भी यूज किया जाता है, डेट्स को अभी भी history में छोड़ा नहीं गया है। ठीक है, आगे कहा जाता है कि as you have seen in the history text book of the past 2 years, historians now write about a host of other issues and other questions. They look at how people earn their livelihood, what they produced and ate, how cities developed and markets came up, how kingdoms were formed and new ideas spread, and how cultures and society changed. तो आपने पिछले 2 सालों से जो history पढ़ी है, क्लास 6 और 7 की history, वहां पर आपने देखा होगा कि डेट की उतनी ज्यादा बात नहीं होती है। अब history में क्या बात होता है कि भाई जो लोग थे, मान लीजिए कि जो अकबर का शासन था, अकबर के शासन के दौरान जो लोग रहते थे उनका क्या तरीका था जीने का, वो अपना जीविका, अपना क्या काम करते थे, कैसे वो पैसे कमाते थे, इसके अलावा क्या वो खाते थे, क्या खेती करते थे, शहर कैसे डेवलप हुए, बाजार, नए नए बाजार कैसे बने, नए साम्राज्य कैसे बने, किंगडम कैसे बना, नए विचार कैसे स्प्रेड हुए, मतलब कि जैसे धर्म का प्रचार हो गया या फिर और भी कई सारे विचार का प्रचार कैसे हुआ, सोसाइटी और कल्चर में कैसे बदलाव आया, इस प्रकार के चीजों पर अब हिस्टोरियंस जो हैं वो ज्यादा focus करते हैं। आपने क्लास 6 में जो history पढ़ी, क्लास 7 में पढ़ी, ऐसी ऐसी चीजों पर ज्यादा focus आपको देखने को मिलेगा। तो समझ गया कि भाई डेट कितना इंपॉर्टेंट होता है। History की बात हो रही है तो history में डेट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कितना इंपॉर्टेंट होता है आप समझ गए, focus करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए यह भी समझ गए। अब यहां पर आगे आता है टॉपिक विच डेट्स, मतलब कि भाई देखो तारीख तो हमारे सामने बहुत सारे हैं, history में बहुत सारे इवेंट हुए हैं, बहुत सारी तारीखें हैं, तो उन सभी तारीखों में से किस तारीख को हमको focus करना है, कौन सी तारीख हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ये हम जरा सा इस टॉपिक में समझने की कोशिश करेंगे। क्योंकि ऊपर हमने देखा कि अभी भी हमने तारीखों को ऐसा नहीं है कि history में कंप्लीटली छोड़ दिया है, नहीं, अभी भी हम तारीखों की बात करते हैं। तारीख हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे इवेंट हैं जिनमें कि हम तारीख का यूज करते हैं। तो भाई कौन सी तारीख हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और कौन सी नहीं है, ये कैसे तय होता है, ये हम इस टॉपिक में देखेंगे। तो यहां पर कहता है कि by what criteria do we choose a set of dates as important, यानी कि हमारे पास क्या ऐसा आधार है, क्या क्राइटेरिया है जिसके आधार पर कोई भी डेट हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है, किस डेट पर हम फोकस करते हैं। तो यहां पर कहता है कि the dates we select, the dates around which we compose our story of the past are not important on their own. They become vital because we focus on a particular set of events as important. If we focus of study changes, we will begin to look at new issues, a new set of dates and will appear significant. मतलब यहां पर कहता है कि भाई कोई भी डेट इंपॉर्टेंट कैसे होता है, तो वो डेट इंपॉर्टेंट इसलिए होता है क्योंकि हम उससे जुड़े हुए इवेंट के ऊपर फोकस कर रहे हैं। जैसे अगर मैं बात करूं कि चलो मैं क्या करता हूं ना, पिछले 10 साल का इतिहास लिखता हूं, 10 साल का इतिहास लिख रहा हूं, चलो ठीक है, लेकिन भाई मैं इतिहास लिख किस चीज कर रहा हूं, मैं किस टॉपिक के ऊपर बात कर रहा हूं। अगर मान लो कि मैं अपना इतिहास लिखूं कि भाई मैंने पिछले 10 साल में क्या किया, तो अगर मैं अपना इतिहास लिखता हूं तो मैं ऐसे डेट के ऊपर फोकस करूंगा जो कि मेरे लाइफ से जुड़ी हुई है। जैसे आज के 2 साल पहले मैं गया था दिल्ली घूमने, तो मैं लिखूंगा कि भाई 2 साल पहले 2020 जो था उस समय मैं दिल्ली घूमने गया था, तो ये एक डेट हुआ जो कि मेरे लाइफ से जुड़ी हुई है और वो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। फिर मैं लिखूंगा भाई 2019 में क्या था ना, मैं गया था मुंबई घूमने, तो ये एक डेट है 2019 जो कि मेरे लाइफ से जुड़ी हुई है। ये यहां पर इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि मैं अपनी लाइफ की हिस्ट्री लिख रहा हूं। लेकिन क्या 2020 में एक ही घटना हुआ था कि मैं दिल्ली घूमने गया था? दुनिया में तो बहुत सारी चीजें हुई थी। 2019 में क्या एक ही इवेंट हुआ था कि मैं मुंबई गया था घूमने, या फिर बहुत सारी चीजें हुई थी? तो यहां पर अगर मैं पिछले 10 साल का हिस्ट्री लिखूं किसी दूसरे टॉपिक के ऊपर, जैसे, जैसे मान लो कि मैं मोदी जी के बारे में हिस्ट्री लिख रहा हूं कि प्रधानमंत्री मोदी ने पिछले 10 साल में क्या किया, तो वहां पर यह कहानी तो नहीं ना लिखी जाएगी कि, कि जो यशस्वी है वो गया था 2020 में घूमने दिल्ली, ये नहीं ना लिखा जाएगा। वहां लिखा जाएगा कि मोदी जी जो थे वो 2020 में कहां गए थे, अमेरिका गए थे। ये डेट इंपॉर्टेंट हो गया क्योंकि हम अब फोकस कहां कर रहे हैं, मोदी जी के ऊपर फोकस कर रहे हैं। उसी तरीके से अगर हम इंडिया पर फोकस करेंगे तो लिख देंगे कि भाई 2020 में क्या हुआ था, इंडिया में लॉकडाउन लगा था, ये लिख देंगे, कोरोना वायरस आया था 2020 में। तो यहां पर बात है कि हम जिस चीज के ऊपर फोकस करेंगे उस चीज से जुड़े हुए डेट्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। यहां पर यही कहता है कि मान लो कि देखो हिस्ट्री हम जैसे ही लिख रहे हैं, हिस्ट्री लिखा गया ब्रिटिश हिस्टोरियंस के द्वारा, ये जो history लिख रहे थे यहां पर इनके लिए history के हिसाब से क्या इंपॉर्टेंट था? हर एक गवर्नर जनरल का रूल इंपॉर्टेंट था। तो इन्होंने जब history लिखी, ब्रिटिशर्स ने history लिखी, तो इन्होंने ऐसे डेट्स के ऊपर focus किया जहां पर गवर्नर जनरल से जुड़े हुए इवेंट थे। जैसे कि, जैसे कि जो पहले गवर्नर जनरल थे वारेन हेस्टिंग, वो कब गवर्नर जनरल बने, उन्होंने कौन सा डिसीजन कब लिया, क्या इवेंट हुआ, क्या घटनाएं हुई, सारी चीजें लिखेंगे। और लास्ट में लिखेंगे लास्ट वाइसरॉय के बारे में, लॉर्ड माउंटबेटन के बारे में। क्यों भाई? क्योंकि ब्रिटिशर्स के लिए गवर्नर जनरल का रोल जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, ठीक है। लेकिन अगर कोई दूसरा व्यक्ति आता है, दूसरा व्यक्ति अगर history लिखने लगता है तो वो आपको दूसरी चीजों, दूसरे सेट ऑफ इवेंट के ऊपर focus करेगा, समझ गए। अब यहां पर जैसे बात करें कि मान लो कि अगर कोई इंडियन सोसाइटी के ऊपर focus करता है तो इंडियन सोसाइटी के बारे में जुड़ी हुई जो इवेंट है वो लिखेगा। जैसे अगर हम लोग लिखने लगे कि भाई ब्रिटिशर्स के रूल का इंडिया के लोगों के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ा था, तो हम लोग लिखेंगे कि भाई क्या हुआ जब 1765 में ब्रिटिशर्स का रूल स्थापित हो गया इंडिया में, उसके 2 से 3 साल बाद क्या हुआ, इंडिया में सूखा आ गया, ड्राउट आ गया, जिससे कि भाई बंगाल की एक तिहाई आबादी मर गई, 1 करोड़ से ज्यादा लोग मर गए। ये हम लिखेंगे अगर हम इंडिया के लोगों के ऊपर history बना रहे हैं कि ब्रिटिशर्स का इंडिया के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ा, तो वो हम लिखेंगे। लेकिन जब ब्रिटिशर्स अपना history लिखेंगे तो वो इस इवेंट को काट देंगे और सीधे बोलेंगे कि भाई वारेन हेस्टिंग कब बने गवर्नर जनरल, ये कब हुआ, वो कब हुआ, जो कि उनसे जुड़ी हुई है। समझ गए? यहां पर यही बात है, मेनली यही focus करना था। अब आगे बात है history, history का periodization. How do we periodize, मतलब history को हम लोग क्लासिफाई कैसे करते हैं। जैसे ये चैप्टर में जब मैं शुरू कर रहा था तो आपने, आपसे मैंने कहा कि भाई क्लास 6 में हमने एंशिएंट history पढ़ा, क्लास 7 में हमने मेडिवल history पढ़ा, और अब हम क्लास 8 में पढ़ रहे हैं modern history. तो ये जो क्लासिफिकेशन है, इस प्रकार से हम history में कई सारे क्लासिफिकेशन करते हैं। वो क्लासिफिकेशन कैसे होता है ये हम समझने वाले हैं। तो यहां पर देखिए सबसे पहला क्लासिफिकेशन जो बताया गया है वो बताया गया है कि भाई 1817 में, 1817 में जेम्स मिल नाम के एक व्यक्ति थे जो कि स्कॉटिश मूल के थे, स्कॉटलैंड के थे, जो कि इकोनॉमिस्ट थे और पॉलिटिकल फिलोसफर थे। इन्होंने 3 वॉल्यूम का एक किताब निकाला जहां पर उन्होंने history ऑफ ब्रिटिश इंडिया, मतलब ब्रिटिश इंडिया का इतिहास बताया। उसमें इन्होंने history को 3 पार्ट में डिवाइड किया, इंडियन history को 3 पार्ट में डिवाइड किया, हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश, मतलब हिंदू, मुस्लिम और क्रिश्चियन, इस तरीके से। तो ये जो periodisation था ये काफी ज्यादा एक्सेप्ट किया गया, काफी पॉपुलर भी हुआ। लेकिन क्या आपको लगता है कि यहां पर इस प्रकार के periodisation में कोई गलती थी, कोई परेशानी थी? अब यहाँ पर देखिए एक सवाल है कि भाई हम लोग history को क्लासिफाई करते क्यों हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके मन में भी आ सकता है। मुझे लगा कि ये थोड़ा सा समझा देते हैं। देखिए यहाँ पर history का क्लासिफिकेशन या फिर history का periodisation हम करते हैं ताकि एक सिमिलर सेट ऑफ इवेंट को हम एक साथ रख सकें। मतलब कि history में ये हम पता कर सकें, ये देख सकें कि भाई किस समय के बाद history के जो समाज है, जो सोसाइटी है, उसके कल्चर में चेंज आ गया, सोसाइटी में कोई चेंज आ गया, इकोनॉमी में चेंज आ गया, लोगों के लाइफ स्टाइल में चेंज आ गया, या फिर ब-, रूलर का जो पूरा तरीका था रूल का वो चेंज हो गया। तो बहुत सारी चीज़ों के आधार पर हम history का क्लासिफिकेशन करते हैं ताकि सेम सेट ऑफ इवेंट जो है, सेम सेट ऑफ आपको इवेंट है वो एक साथ हम रख सके कि भाई यहां से history बदल गया, यहां से सेट ऑफ इवेंट जो है वो चेंज हो गए। तो इस पर इसलिए हम लोग क्या करते हैं, क्लासिफिकेशन या फिर periodisation करते हैं। अब यहां पर यही पूछा गया कि आपको क्या लगता है कि इस history के क्लासिफिकेशन में कोई परेशानी थी periodisation में हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश के आधार पर? तो यहां पर परेशानी यह थी कि भाई यहां पर ये जो पीरियड था, ये जो periodisation किया गया था, ये periodisation आपका रिलीजन के आधार पर किया गया था। मतलब, मतलब कि एक ऐसा समय जहां पर इंडिया के रूलर्स जो थे वो हिंदू थे, एक ऐसा समय जहां पर इंडिया के रूलर्स जो थे वो मुस्लिम थे, और एक ऐसा समय जहां पर इंडिया के रूलर्स जो थे वो ब्रिटिशर्स हो गए, क्रिश्चियन हो गए। समझ गए? तो ये एक प्रकार का क्या हुआ, periodisation किया गया था रिलीजन के आधार पर। किसके रिलीजन? राजा के रिलीजन के आधार पर यह periodisation किया गया था। तो यहां देखिए आगे क्या कहता है कि why do we try and divide history into different periods. यहां पर वही चीज है जो मैंने समझाया कि we do so in attempt to capture the characteristic of a time, its central feature as, uh, as they appear to us, so the term through which we periodize that is demarcate the difference between periods. कि भाई एक सेट ऑफ इवेंट जो है वो एक, एक जैसे हैं तो उनको हम एक पीरियड में रखते हैं, अलग सेट ऑफ इवेंट अलग हैं तो उनको हम अलग रखते हैं, इसलिए हम लोग क्या करते हैं, periodisation करते हैं। अब यहां पर आगे जेम्स मिल की हम बात करते हैं कि जिन्होंने ये periodisation किया था उसकी हम बात करते हैं उनकी। तो जेम्स मिल जो हैं ये एक ऐसे व्यक्ति थे जिनका मानना था कि जो एशियन सोसाइटीज हैं, मतलब कि एशियन सोसाइटीज मतलब जिसमें इंडियन भी आ गए, चाइनीज भी आ गए, या फिर आपके जो थाईलैंड के आ गए, या फिर और कंबोडिया वगैरह, लाओस वगैरह, जो, अ, एशियन सभी लोगों की बात हो रही है। तो जो एशियन सोसाइटीज है ना, ये आपको यूरोप के कंपैरिजन में लोअर सिविलाइजेशन के लोग हैं। इनको पढ़ना लिखना आता नहीं है, इनको शासन चलाना आता नहीं है, कुछ नहीं आता है। इनको अगर हम लोग दया भावना नहीं दिखाएंगे तो इन लोग जीने भी नहीं पाएगा, ऐसा मानना था जेम्स मिल का। उनके हिसाब से ब्रिटिशर्स के इंडिया आने से पहले जो हिंदू और मुस्लिम रूलर्स थे वो एक प्रकार के डिस्पोट रूलर थे जो कि इंडिया के ऊपर रूल कर रहे थे। तो यहाँ पर बात है कि डिस्पोट का मतलब क्या होता है। डिस्पोट का मतलब एक प्रकार का तानाशाह होता है जो कि जनता का कोई फिक्र नहीं करता है, अपना जैसा मन वैसा शासन करे, किसी से कोई मतलब नहीं है, जनता मर रही है जी रही है कोई मतलब नहीं है, ऐसे रूलर को डेस्पोट कहते हैं। तो भाई जेम्स मिल का ऐसा ही कहना था कि ब्रिटिशर्स के आने से पहले सारे रूलर ऐसे थे और ब्रिटिशर्स आए तो इनकी वजह से क्या हुआ कि इंडिया के जो लोग हैं उन पर थोड़ी दया भावना दिखने लगी, सरकार थोड़ा मोड़ा जनता के ऊपर ध्यान देने लगी। और इसके साथ ही इनका कहना था कि भाई जो एशियन सोसाइटीज़ हैं, मतलब इंडियन सोसाइटी जो है, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रिलीजियस इंटॉलरेंस है, कास्ट टैबूज है, सुपरस्टिशन प्रैक्टिसेस हैं, तो इस प्रकार की जो सोशल लाइफ है वो यहाँ के लोग जी रहे हैं। और इसके साथ ही जो जेम्स मिल थे जो कि मानते थे कि जो ब्रिटिश रूल है वो इंडिया में ज़रूरी है, मतलब अंग्रेजों का शासन इंडिया में ज़रूरी है ताकि इंडिया को सिविलाइज किया जा सके और इसके साथ ही यूरोपियन मैनर्स को, आर्ट्स को, इंस्टीट्यूशन को, लॉज को इंडिया में इंट्रोड्यूस करना ज़रूरी है ताकि इंडिया के लोगों की बेहतरी हो सके, उनकी जीवन को सुधारा जा सके। और यहाँ पर ये ये भी कहते थे कि बाकी के जो बचे क्षेत्र हैं जहाँ पर अंग्रेजों का शासन नहीं है वहाँ पर भी अंग्रेजों का शासन होना चाहिए ताकि इंडिया के लोगों को इनलाइटमेंट मिल सके, हैप्पीनेस मिल सके। इनलाइटमेंट मतलब कि ज्ञान एक तरीके से मिल सके, समझ गए। और साथ में इंडिया जो है वो खुद से प्रोग्रेस नहीं कर सकता है ब्रिटिशर्स के हेल्प के बिना, ऐसा उनका मानना था। तो यहाँ पर बात है कि इस प्रकार के जो जेम्स मिल के आइडिया थे जिसके आधार पर उन्होंने हिंदू, इसके साथ ही मुस्लिम और इसके साथ ही जो आपको ब्रिटिशर्स history का डिवीजन किया था, इंडियन history का डिवीजन तीन पार्ट में, ये एक प्रकार का एक प्रकार का हम कहते हैं कि उतना अच्छा नहीं था, प्रॉब्लमेटिक था। क्यों? क्योंकि उनके बिलीफ ऐसे थे जो मानते थे कि ब्रिटिशर ब्रिटिशर्स के आने से पहले इंडिया में कुछ था ही नहीं, ठीक है। तो यहां पर आगे कहते हैं कि in this idea of history British rule represented all the forces of progress and civilization. The period before British rule was one of darkness. Can such a conception be accepted today? तो भाई जब वो इन चीजों की बात करते हैं कि ब्रिटिशर्स का रूल हुआ, उसके पहले मुस्लिम और हिंदू रूलर्स का रूल था, तो वहां पर ब्रिटिशर्स का रूल मतलब क्या भाई, अच्छा रूल था। क्यों अच्छा था? क्योंकि ब्रिटिशर्स के रूल के साथ क्या आया भाई, प्रोग्रेस आया इंडिया में, सिविलाइजेशन आया। उसके पहले इंडिया में ऐसा कुछ था नहीं। तो क्या ये कंसेप्ट आज हम एक्सेप्ट कर सकते हैं? जी नहीं, बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। उसका रीजन ये है कि भाई In any case can we refer to any period as of history as Hindu और Muslim? Did not a variety of faith exist simultaneously in this period? तो यहाँ पर प्रॉब्लम की अब बात हो रही है कि भाई इनके इस क्लासिफिकेशन के साथ क्या प्रॉब्लम था। प्रॉब्लम ये था कि जो हिंदू और मुस्लिम history का जो पार्ट है, डिवीजन किया गया है, ये सही नहीं है। क्यों सही नहीं है भाई? क्योंकि हर समय में इंडिया में कई सारे फेथ के लोग एक साथ रहते आए हैं। जब इंडिया में हिंदू रूलर रूल कर रहे थे तब मुस्लिम्स भी रहा करते थे, साथ में दूसरे कम्युनिटी के लोग भी रहते थे। जब इंडिया में मुस्लिम्स का रूल था तब हिंदू भी रहते थे, दूसरे कम्युनिटीज के लोग भी रहते थे। तो बहुत सारे लोग यहाँ पर एक साथ रहते आए हैं। तो यहाँ पर बात है कि हम ये जो कैटेगराइजेशन है, ये जो कैटेगराइजेशन है history का या फिर periodisation है, ये सिर्फ रिलीजन के कैरेक्टरिस्टिक पर कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं कि भाई जो रूलर्स है उसका रिलीजन के आधार पर हम कैरेक्टरिस्टिक, उसके रिलीजन के आधार पर कैटेगराइज कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम ऐसा करते हैं तो यहाँ पर इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब होगा कि दूसरे लोग जो हैं, मतलब जो आम इंसान जिंदगी जी रहा है उसका जिंदगी उतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है। सिर्फ एक चीज़ मैटर करता है क्या, कि जो रूलर है वो कौन सा रिलीजन का है, वो कौन से बिलीफ सिस्टम में विश्वास रखता है। ठीक है, अब यहाँ पर बात है कि यहाँ पर हमें एक और चीज़ ध्यान रखना चाहिए कि जितने भी सारे रूलर्स हैं, चाहे वो एंशिएंट इंडिया में ही आप देख लें, सभी लोग सेम फेथ के नहीं रहे हैं, सेम विश्वास के साथ, सेम विश्वास के नहीं रहे हैं। अब यहाँ पर आगे बढ़ें तो आगे यहाँ पर बात है, moving away from British classification, historians have usually divided Indian history into ancient, medieval and modern. This division too has its own problem. कि भाई देखो, शुरुआत में तो डिवीजन क्या किया गया, हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश। आगे चलकर जो डिवीजन किया गया इसमें एंशिएंट history नाम दे दिया गया, मेडिवल history नाम दे दिया गया और फिर modern history नाम दे दिया गया। तीन क्लासिफिकेशन कर दिए गए। लेकिन ये जो क्लासिफिकेशन था, ये जो periodisation था, इसमें भी कई सारे प्रॉब्लम थे। क्या प्रॉब्लम था भाई? कि भाई ये जो प्रॉब्लम ये था ना कि ये जो एंशिएंट, मेडिवल और modern history का जो कंसेप्ट है ये आपको वेस्ट से आया है, मतलब यूरोप में इस प्रकार का क्लासिफिकेशन था। तो यूरोप में ये जब क्लासिफिकेशन किया गया था तो वहां के सोसाइटी को देखकर किया गया था, वो पूरी तरीके से इंडिया पर अप्लाई नहीं हो सकता है। उसका कारण क्या है कि यहां वहां पर मॉडर्न पीरियड का मतलब क्या होता है, मतलब कि जब अंग्रेज, अ, जो थे, अ, यूरोप में, वहां पर मॉडर्न पीरियड का मतलब क्या है, वहां पर मतलब है कि भाई मॉडर्निटी के सारे जो आपको एक तरीके से चीज़ें हैं वो लागू हो या फिर आ जाए। जैसे कि साइंस की बात होने लगे, रीजन, रीजन की बात होने, मतलब लॉजिक की बात होने लगे, डेमोक्रेसी, लिबर्टी, इक्वालिटी, इस तरीके के आइडियाज़ की बात होने लगी ना जब, तो उस पीरियड को कहा गया कि अब भाई मॉडर्न पीरियड आ गया है, ठीक है। मेडिवल का पीरियड का ऐसा समय जहां पर ऐसे सोसाइटीज की बात होती है जहां पर मॉडर्न सोसाइटी यानी ये सारे जो फीचर हैं ये एग्जिस्ट नहीं करते। ये यूरोप की बात हो रही है, यूरोप में ये क्लासिफिकेशन चलता है, ठीक है। अब यहां पर बात यह है कि जब हम मॉडर्न पीरियड की बात करते हैं, यहां पर इसको बिना खारिज किए या फिर बिना सोचे समझे हम इंडिया पर भी लागू कर सकते हैं क्या? जी नहीं, नहीं लागू कर सकते। उसका रीजन क्या है कि इसका रीजन ये है कि जब हम मॉडर्न पीरियड कहते हैं तो मॉडर्न पीरियड यूरोप में क्या होता है भाई? डेमोक्रेसी होना चाहिए, लिबर्टी होना चाहिए, इक्वालिटी होना चाहिए, साइंस रीजन होना चाहिए, ये सारी चीजें होनी चाहिए। लेकिन जहां पर modern history की बात हो रही है इंडिया में, उस समय में इंडिया में किसका रूल था भाई? ब्रिटिशर्स का रूल था। ब्रिटिशर्स का रूल था तो क्या हमारे पास इक्वालिटी थी? जी नहीं, बिल्कुल नहीं थी। फ्रीडम था क्या? जी नहीं, बिल्कुल नहीं था। लिबर्टी था क्या? जी नहीं, बिल्कुल नहीं था। डेमोक्रेसी था क्या? जी नहीं, था नहीं। और साथ में हमारे देश में क्या इकोनॉमिक ग्रोथ हो रहा था अंग्रेजों के समय? नहीं हो रहा था। क्या हमारे देश में प्रोग्रेस हो रहा था? नहीं हो रहा था। तो भाई हमारे देश में कहां मॉडर्निटी थी अंग्रेजों के समय में? तो हम लोग कैसे कह सकते हैं कि यूरोप के कंसेप्ट को हम लोग इंडिया में लागू कर सकते हैं? जी नहीं, बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। और साथ में जिस पीरियड को हम मेडिवल history कहते हैं इंडिया में, मतलब यूरोप के हिसाब से, उस समय में भले ही हमारे देश में इक्वालिटी वगैरह ना हो, फ्रीडम ना हो, लिबर्टी ना हो, ये सारी चीजें नहीं थी, मानते हैं, लेकिन भाई इकोनॉमिक ग्रोथ तो भरपूर था, प्रोग्रेस भी भरपूर था, था बहुत ज्यादा पैसा था इंडिया के पास अंग्रेजों के आने से पहले। तो भाई हम लोग कैसे उस पीरियड को मेडिवल पीरियड मान सकते हैं? तो इस पीरियड को हमारे देश के जो हिस्टोरियंस है वो कौन सा पीरियड कहते हैं? colonial पीरियड कहते हैं। हम लोग मॉडर्न पीरियड कहना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन आपको modern history लगभग बहुत जगहों पर मिल जाएगी लिखी हुई, लेकिन इस पीरियड को हम लोग क्या कहेंगे भाई? colonial पीरियड कहेंगे। मतलब क्या, जब हमारा देश गुलाम था, अंग्रेजों का यहां पर शासन था, ठीक है। अब यहां पर बात है व्हाट इज कॉलोनियल। अब ये कॉलोनियल का मतलब क्या होता है, कॉलोनियल क्या है भाई? तो यहां पर कहता है कि in this book you will read about the way British came to conquer the country and establish their rule, subjugating local local nawabs and rajas. You will see how they establish control over economy and society, collected revenue to meet all their expenses, bought the goods they wanted at low prices, produced crop they needed for export, and you will understand the changes that came about as a consequence. तो भाई यहां पर एक चीज आपको सिंपली बताया गया है कि भाई देखो, जब ये बुक आप पढ़िएगा, इसके आगे के चैप्टर्स पढ़िएगा, तो आप देखिएगा कि कैसे, सबसे पहले तो समझिएगा कि भाई ब्रिटिशर्स जो हैं उन्होंने इंडिया पर कब्जा कैसे किया, उसके बाद इंडिया के इकोनॉमी पर, सोसाइटी पर अपना कंट्रोल कैसे जमाया, उन्होंने अपने टैक्स वगैरह कैसे कलेक्ट किए ताकि अपने एक्सपेंसेस को पूरे कर सकें, जो सामान उनको खरीदना है वो कैसे उन्होंने खरीदा, उन्होंने एक्सपोर्ट के लिए क्रॉप्स कैसे उगाए, बहुत सारी चीज़ें पढ़ेंगे। जब इन सभी चीज़ों को आप पढ़ लीजिएगा ना, तब आपको समझ में आ जाएगा कि भाई कॉलोनियल पीरियड का रियल मतलब क्या होता है। कॉलोनियल पीरियड भाई गुलाम की बात हो रही है, गुलाम था हमारा देश उस समय में, उस समय की बात हो रही है, समझ गए। तो यहाँ पर आगे कहता है कि you will also come to know about the changes British rule brought about in values and taste, customs and practices when the subjugation of one country by another, uh, by another leads to this kind of political, economic, social and cultural changes, we refer to the process as colonization. मतलब क्या? मतलब कि भाई जब एक देश दूसरे देश के ऊपर कब्जा करे और दूसरे देश में जाकर वहां के पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल चेंजेस लाए, तो इस पीरियड को हम लोग क्या कहते हैं? कॉलोनाइजेशन कहते हैं। मतलब अंग्रेज आए इंडिया में, उन्होंने अपने सारे सिस्टम यहां पर लागू कर दिए, अपने सारे वैल्यूज यहां पर लागू कर दिए, अपने सारे प्रिंसिपल्स लागू कर दिए। तो ये पीरियड क्या हुआ? ये पीरियड हमारा कॉलोनियल पीरियड हुआ। तो यहां पर आगे कहता है कि you will however find that all classes and groups did not experience this changes in the same way, that is why the book is called our past. मतलब कि समाज के सभी लोगों पर इस प्रकार के इफेक्ट का, मतलब कि इस प्रकार के जो चेंजेस हुए उसका सेम इफेक्ट नहीं पड़ा। किसी को ज़्यादा नुकसान हुआ, किसी को फायदा हो गया, किसी को बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया, किसी को बहुत ज़्यादा फायदा हो गया। तो इस प्रकार से आप जो हैं वो समझ सकते हैं कि हिस्ट्री का इंपैक्ट सभी लोगों पर बराबर नहीं पड़ता है। इसीलिए हमारे बुक का नाम क्या है? Our past. Our past मतलब क्या? मतलब यहां पर सभी लोगों का सेम हिस्ट्री नहीं है, अलग-अलग लोगों के ऊपर अलग-अलग इंपैक्ट पड़ा है। अब यहां पर आगे टॉपिक है how do we know, मतलब कि जो modern history है उसके बारे में हमें जानकारी कहां से मिलती है। तो भाई यहां पर कहा जाता है कि जो हिस्टोरियंस हैं वो पिछले 250 सालों के इंडियन हिस्ट्री को जानने के लिए क्या एक तरीके से यूज करते हैं, सोर्सेज क्या हैं। तो यहां पर आपको मेनली दो प्रकार के सोर्सेज आपको बताए गए हैं। पहला तो सोर्स है आपका ऑफिशियल रिकॉर्ड, मतलब जो इंडिया में अंग्रेजी सरकार थी, ब्रिटिश की सरकार थी, वो एक प्रकार से राइटिंग को बहुत ज्यादा फोकस करते थे। मतलब जो भी वो इंस्ट्रक्शन देते थे, प्लान बनाते थे, पॉलिसी देते थे, डिसीजन लेते थे, एग्रीमेंट करते थे, इन्वेस्टिगेशन करते थे, सभी चीजों को लिख कर रखा जाता था, उसका रिकॉर्ड रखा जाता था।
अब यहाँ पर हर इवेंट का ब्रिटिशर जो है वो रिकॉर्ड रखते थे और यहाँ पर आज भी अगर आप चाहें तो अंग्रेजों के समय में कोई लेटर अगर किसी ऑफिस से, मान लो वाइसराय ने किसी को भेजा हो, तो वो आज भी आप पढ़ सकते हैं, वो रिकॉर्ड में रखा हुआ है। उसके लिए क्या किया गया था कि भाई देखो, ब्रिटिशर जो थे वो लिखने, रिकॉर्ड्स को इतना ज़्यादा वैल्यू देते थे कि उन्होंने जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशंस थे, जितने भी ऑफिसेस थे, सभी के साथ अटैच्ड रिकॉर्ड रूम बनाए थे। जैसे कि गांव का तहसीलदार का ऑफिस है, जो कलेक्ट्रेट है, कमिश्नर का ऑफिस है, प्रोविंशियल सेक्रेटरिएट है, लॉ कोर्ट है, सभी के पास अपना अपना रिकॉर्ड था जहां पर सभी प्रकार के लेटर को, मेमो को, नोट को, ऑर्डर को रिकॉर्ड करके रखा जाता था। इसके अलावा आर्काइव या फिर म्यूजियम्स बनाए गए थे जहां पर इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स को रखा जाता था। तो ये एक सोर्स है जहां से हमें modern history के बारे में, कॉलोनियल पीरियड के बारे में पता चलता है। इसके बाद यहाँ पर यही चीज़ कहा गया कि जो लेटर्स या फिर मेमोज एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट तक जाते थे वो आपको अभी भी आप पढ़ सकते हैं, अभी भी वो आर्का-, आर्काइव में अवेलेबल है, सभी जगहों पर अवेलेबल है, आप अभी जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा अगर देखें तो यहाँ पर कहता है कि in the early years of the nineteen century this documents were carefully copied out beautifully written by calligraphist. यानी कैलीग्राफी होती है, मतलब कि उसमें जो राइटर्स होते हैं वो बहुत सुंदर सुंदर राइटिंग से क्या करते हैं, लेटर्स को लिखते हैं। तो कैलीग्राफिस्ट जो होते थे वो इन डॉक्यूमेंट्स को कॉपी किया करते थे, उसको रखा करते थे। और मिडिल नाइनटीन सेंचुरी के मिडल में आते आते तक क्या हुआ, प्रिंटिंग का यूज होने लगा, उससे मल्टीपल कॉपीज बनाने लगी रिकॉर्ड की, और उसको हर जगह पर रखा जाने लगा। ठीक है, अब यहां पर एक एग्जाम्पल है, ये आप देख रहे हैं, ये क्या है, ये बिल्डिंग है किस चीज का, नेशनल आर्काइव ऑफ इंडिया, जो कि नाइनटीन ट्वेंटीज में बनाया गया था रिकॉर्ड्स को, पुराने रिकॉर्ड्स को रखने के लिए। समझ, समझ गए। अब यहां पर आगे है कि आगे इंडिया के बारे में हमें कैसे पता चलता है, तो जो अंग्रेज थे उन्होंने कई सारे बहुत सारे सर्वे भी किए थे। किस प्रकार के सर्वे भाई देखो, अंग्रेज जो थे वो एक प्रकार से इंडिया में टैक्स कलेक्ट करना चाहते थे, तो वो जानना चाहते थे कि इंडिया के किस इलाके में कैसी ज़मीन है, कितना टैक्स हो सकता है, क्या खेती होगा, सभी जानकारी जुटाने के लिए वो सर्वे करते थे। इसके अलावा वो सेंसस भी करते थे, मतलब कितने लोग हैं, किस जाति के हैं, किस धर्म के हैं, मतलब बहुत प्रकार के वो सर्वेज भी किया करते थे। तो इससे क्या होता है, इससे हमारे पास कई प्रकार की जानकारियां मिल जाती हैं कि भाई हर एक गांव में भाई कितना ज़मीन है, कितना खेती लायक है, क्या उग सकता है, नहीं उग सकता है, कितने लोग रहते हैं, किस जाति के रहते हैं, किस धर्म के रहते हैं, किस इलाके में कैसा फ्लोरा है, फौना है, या फिर उस इलाके का लोकल हिस्ट्री क्या है, क्रॉपिंग पैटर्न क्या है, सभी चीज़ों का रिकॉर्ड हमें सर्वे की वजह से मिल जाता है, जो कि सर्वे अंग्रेज़ों के द्वारा शुरू की गई थी। समझ गया। तो यहां पर आपको कई प्रकार के सर्वे अंग्रेजों द्वारा किए गए थे, जैसे botanical survey, zoological survey, archaeological survey, anthropological survey, forest survey, या फिर सेंसस होता था लोगों की जनसंख्या वगैरह के लिए, या फिर आपको रेवेन्यू सर्वे होता था टैक्स कलेक्शन के लिए, इन सभी से हमें जानकारी मिलती है history की। अब यहाँ पर ये जो जानकारी ऊपर हमें मिलती है ना, ये या तो डाटा के रूप में मिलती है या फिर अंग्रेजी सरकार ने क्या किया इसकी जानकारी मिलती है। लेकिन इन सारी जानकारियों में हमें कॉमन पीपल को क्या देखना पड़ता था, क्या उनकी लाइफ स्टाइल थी, हमें नई जानकारी मिलती है। इसके लिए अनऑफिशियल रिकॉर्ड हमें देखने पड़ते हैं। अनऑफिशियल रिकॉर्ड की बात करें तो अनऑफिशियल रिकॉर्ड में क्या होता है, जैसे कि कोई पढ़ा लिखा व्यक्ति है, वो कहीं घूमने गया तो वो अपना डायरी लिखता है, तो वह ऐसे लोगों की डायरी से हमें जानकारी मिलती है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो कई सारे लोग जो थे वो क्या करते थे, लेटर वगैरह लिखते थे अपने प्रियजनों को, तो वो लेटर वगैरह से जानकारी मिलती है। या फिर कहीं पर कोई किताब लिखता था, history लिखता था, मतलब नॉर्मल पीपल, तो उससे भी हमें जानकारी मिलती है। तो यहाँ पर इस तरीके के जो जानकारी है वो हमें कॉमन लाइफ स्टाइल, कॉमन लोगों के बारे में बताती है। और, और साथ में बहुत सारे लोग ऑटोबायोग्राफी भी लिखते थे, इनसे हमें उस समय के लोगों के बारे में, आम जनता के बारे में बहुत सारी जानकारी पत-, पता चलती है या फिर मिलती है। अब यहाँ पर बात यह है कि ये सोर्सेज जो हैं, ये सोर्सेज हमें सभी लोगों के बारे में नहीं बताते हैं, अनऑफिशियल रिकॉर्ड भी। उसका रीज़न ये है कि ये सोर्सेज यानी कि जो डायरी लिखने का काम है, लेटर लिखने का काम है, या फिर या, यात्रा वृतांत लिखने का काम है, ये सारे काम पढ़े लिखे लोग करते थे। जो लोग अनपढ़ थे वो किसी प्रकार से कुछ भी चीज़ें नहीं लिखते थे। तो इसलिए जो ट्राइबल लोग थे, पेजेंट थे, उनके बारे में या फिर जो माइन में काम करने वाले वर्कर हैं उनके बारे में उतनी ज़्यादा जानकारी हमें नहीं मिलती है। तो ये एक प्रकार से शॉर्ट में आप समझ सकते हैं कि भाई अनऑफिशियल रिकॉर्ड में क्या होता था। अब यहां पर आगे बढ़ें तो ये this can be done if you make a little bit effort, when you read this book you will see how this can be done. आगे के चैप्टर्स में इन चीज़ों के बारे में, इन लोगों के लाइफ स्टाइल या फिर जीवन के बारे में काफ़ी ज़्यादा फोकस किया गया है, तो आगे आप पढ़िएगा। तो यहाँ पर हमारा ये जो चैप्टर है ये खत्म होता है। और हाँ, साथ में यहाँ पर जो सोर्सेज है इनको भी आप पढ़ लीजिएगा, ये आपके लिए फ़ायदेमंद होगी, तो इनको आप दोनों को देख लीजिएगा, समझ गए। तो ये सोर्सेज आपको एक्स्ट्रा जानकारी देने के लिए हैं। और साथ में यहाँ तस्वीरें भी काफ़ी ज़्यादा हैं, तस्वीरें भी आप देख सकते हैं। ये जैसे फिगर वन तस्वीर है जहाँ पर दिखाया जा रहा है कि मतलब एक मेंटालिटी बताता है कि उस समय के जो लोग थे वो क्या सोचते थे, ब्रिटिशर्स क्या सोचते थे। ब्रिटिशर्स ऐसा दिखाना चाहते थे कि देखो यहाँ पर जैसे इस इमेज में क्या हो रहा है, इस इमेज में एक ब्राह्मण है जो कि ब्रिटानिका को क्या दे रहा है, वेद दे रहा है। ब्रिटानिका मतलब क्या, जैसे हमारे देश की भारत माता होती है वैसे ब्रिटेन की ब्रिटानिका है, ठीक है। अब यहां पर बात है कि ये क्या दिखा रहा है, ये दिखा रहा है कि भाई इंडिया के लोग ही चाहते हैं कि जो ब्रिटिश सरकार है ना वो इंडिया के ऊपर हुकूमत करे, ऐसा वो दिखाना चाहते थे। और इंडिया के लोग जो हैं वो चाहते हैं कि भाई ब्रिटिश सरकार की दया भावना हम पर बनी रहे और अच्छा शासन चलता रहे। तो इस प्रकार से ये जा रहे सारे तस्वीर वगैरह जो है उसमें काफ़ी ज़्यादा जानकारी भी छुपी हुई है, जिसको कि आप खुद से पढ़ सकते हैं। तो ये हमारा चैप्टर यहाँ पर ख़त्म होता है। तो मिलते हैं आपसे हम अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।